नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION के इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे right to information act 2005 की धारा आठ वन जे के बारे में। तो चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर दें, जिससे कि इस तरह के उपयोगी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के पास पहुंचे तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे को शेयर अवश्य करेंगे। इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप जो भी हो उस पर शेयर अवश्य करें, जिससे हर तरह के इस वीडियो का जानकारी हर भारतीय को अवश्य हो सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो चलिए हम लोग जानेंगे right to information act 2005, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 की धारा आठ वन जे की क्या मुख्य बातें हैं। इसको आप लोग बिना स्किप किए हुए पूरा देखेंगे तो अच्छी तरह आप लोग समझ पाएंगे। पहला है, ऐसी जानकारी जो व्यक्तिगत जानकारी से संबंधित हो, जिसके प्रकटीकरण का किसी आम जनता से कोई संबंध नहीं है। दूसरा, ऐसी सूचना जिसके खुलासे से किसी सार्वजनिक गतिविधि या हित का कोई संबंध नहीं है। तीसरा, ऐसी जानकारी जो व्यक्ति के निजता का या निजता का अवांछित उल्लंघन होता होगा। तो ये सारी बातें आठ वन जे के तहत है, लेकिन कभी-कभी लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा भ्रष्टाचार को छिपाने के लिए आठ वन जे का हवाला देते हुए इसकी सूचना नहीं देना चाहता है। तो इसके बारे में भी आप लोग समझें, इसके कुछ नोट याद रखेंगे आप लोग। पहला नोट में है, यदि लोक सूचना पदाधिकारी धारा आठ वन जे का हवाला देकर आपको वांछित सूचना देने से मना करता है तो आप अवश्य अपील करें, यदि आपको मालूम हो कि यह धारा आठ वन जे की श्रेणी में नहीं आता है। दूसरा, अपने भ्रष्टाचार को छिपाने के लिए अक्सर लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा ऐसा किया जाता है। तीसरा, ऐसी सूचना जो सांसद या राज्य विधानमंडल को देने से इनकार नहीं किया जा सकता, उसे किसी भी आम जनता को भी देने से अस्वीकार नहीं किया जा सकता। कहने का तात्पर्य है, ऐसी सूचना या ऐसी जानकारी जो सांसद या राज्य विधानमंडल को दी जा सकती है तो वो सूचना किसी आम जनता को भी अवश्य दी जा सकती है। तो इसलिए वो सूचना लेने का हकदार एक आम जनता भी है, कोई भी ले सकता है।
ऐसी स्थिति में अपील अवश्य करें। यदि जानबूझकर सूचना को छिपाने का प्रयास लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा किया जाता है तो इसकी शिकायत धारा अठारह एक के तहत राज्य सूचना आयोग या केंद्र सूचना आयोग में अवश्य करना चाहिए। यदि आप लोगों को लगता हो कि यह गलत ढंग से आठ एक जे का उपयोग कर लोक सूचना पदाधिकारी वांछित सूचना को छिपाने का प्रयास करता है तो इसकी शिकायत आप लोग सीधे राज्य सूचना आयोग से या केंद्र सूचना आयोग से अठारह एक के तहत अवश्य कर सकते हैं। यदि आप शिकायत करेंगे या अपील करेंगे तो अपीलीय पदाधिकारी द्वारा भी इसकी जांच की जाएगी। अगर प्रथम अपील से भी आपको जानकारी नहीं मिलती है तो आप लोग द्वितीय अपील भी करें। लेकिन यदि आप लोग को निश्चित पता है कि यह आठ वन जे के तहत नहीं है तो आप सीधा धारा अठारह एक के तहत शिकायत वाद दायर भी कर सकते हैं। जय हिंद।